अस्सलाम वालेकुम and welcome to our channel painless TV। मैं हूं शगुफ्ता यास्मीन यानी कि SY और मेरे साथ गायनाकोलॉजिस्ट डॉक्टर हिना यहाँ पर मौजूद हैं। आज का जो शो है वो thyroid के हवाले से है। अच्छा, वैसे तो ज़ाहिर सी बात है हम गायनाकोलॉजिकल इश्यूज़ पे बात करते हैं तो हम फीमेल पे ही फोकस करेंगे बहुत ज़्यादा, क्योंकि आजकल लड़कियों में, ख़वातीन में ये बहुत ज़्यादा कॉमन होता चला जा रहा है। दूसरी चीज़ ये कि प्रेगनेंसी, क्योंकि प्रेगनेंसी को हम इसलिए लेकर आते हैं because हर ख़ातून को उस स्टेज से गुजरना पड़ता है और अगर नहीं भी हो पा रही होती हैं प्रेग्नेंट तो भी कोई ना कोई मसला हो रहा होता है। तो आज इसी चीज़ के हवाले से डिस्कस करेंगे। बिल्कुल डिस्कशन में शुरू करती हूँ। डॉक्टर हिना मेरे साथ हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, सेगमेंट अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
अच्छा, आज का टॉपिक thyroid के हवाले से, पहले तो इन शॉर्ट बता दें जिन लोगों को नहीं पता कि thyroid इन्फेक्ट होता क्या है।
thyroid एक ग्लैंड होता है जो कि हमारी नेक में प्रेजेंट होता है, बिल्कुल सामने की तरफ होता है और एक विंग, उसके दो विंग्स होते हैं, इस तरह का वो एक ऑर्गन होता है, एक ग्लैंड होता है जिसमें से हार्मोन सिक्रीट होते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन्स होते हैं।
ठीक है,
T3, T4 and calcitonin, तीन हार्मोन्स उसमें से सिक्रीट होते हैं। ज़्यादा सिग्निफिकेंस T3 और T4 की होती है। कैल्सिटोनिन एक और हार्मोन होता है, वो भी सिक्रीट होता है इसमें से। तो उसके कुछ डिसफंक्शंस हो जाते हैं बॉडी में। और जैसे आपने कहा कि लड़कियों में और ख़वातीन में बहुत कॉमन हो रहा है, ऐसा नहीं है, ये है ही बहुत ज़्यादा कॉमन फीमेल्स में। It's actually 12% more common in females than in males. Males में होता है लेकिन बहुत कम कॉमन होता है।
सही।
और not only pregnancy से रिलेटेड आपने कहा कुछ इश्यूज़ होते हैं इसमें, प्रेगनेंसी से पहले ये ज़्यादा अफेक्ट आप मेंस्ट्रुएशन को करता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है thyroid ग्लैंड के जो फंक्शंस होते हैं। और ज़्यादातर basically it's not a gynaecological issue, it's an endocrinological issue. लेकिन ये होता है कि बहुत सारी ऐसी फ़ीमेल्स होती हैं जो कि मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ की वजह से एक गायनेकोलॉजिस्ट की ऑफिस में आती हैं और डायग्नोस ये होता है कि उनका thyroid जो है वो thyroid ग्लैंड जो है वो सही से फंक्शन नहीं कर रहा, तो उसकी वजह से उनको मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ हो रही होती हैं। और फिर हम उनको एंडोक्रिनोलॉजिकल ओपिनियन भी लेते हैं और फिर उनकी जो दवाएं होती हैं उस हिसाब से उनके डोजेज़ एडजस्ट किए जाते हैं उनकी अपनी ओवरऑल कंडीशन को देखकर।
अच्छा, सही। अच्छा, मेरे पास सवाल है, कुछ लोगों के इश्यूज होते हैं डिफरेंट, वो कहते हैं कि जी ये thyroid जो है वो किस तरह से प्रेगनेंसी को इफ़ेक्ट कर सकता है, मतलब क्या करेगा वो, प्रेग्नेंट होने नहीं देगा, क्या होगा?
प्रेग्नेंट होने में बहुत ज़्यादा thyroid का ये होता है कि सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि एक होता है हाइपरथायराइडिज्म, एक होता है हाइपोथायराइडिज्म। हाइपरथायराइडिज्म ये होता है कि बहुत ज़्यादा more than normal amount of hormones जो होते हैं वो सिक्रीट हो रहे होते हैं thyroid ग्लैंड से। और हाइपोथायराइडिज्म ये होता है कि less than sufficient amount of hormones secrete होते हैं, प्रॉपर अमाउंट नहीं सिक्रीट हो रहे होते जिसकी हमारी बॉडी की ओवरऑल रेगुलेशन को ज़रूरत होती है, रेगुलेशन की ज़रूरत होती है, उतने ज़्यादा हार्मोन्स नहीं सिक्रीट हो रहे होते, उस कंडीशन को हम कहते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म। अगर किसी को, और ज़्यादा कॉमन हाइपोथायरॉयडिज्म है फीमेल्स में as compare to overall hypothyroidism ज़्यादा कॉमन है एज़ कम्पेयर टू hyperthyroidism. तो हाइपोथायरॉयडिज्म में सबसे पहले तो ये है कि वो प्रेग्नेंट होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, कंसीव नहीं हो सकती, कंसीव नहीं कर सकती पेशेंट, तो उसमें बहुत ज़्यादा उसको इश्यूज़ होते हैं। एंड जैसे कि हम हमेशा डिस्कस करते हैं, एक प्री प्रेगनेंसी काउंसलिंग का सेशन होना चाहिए जिसमें हर फीमेल को, हर मैरिड कपल को एक डॉक्टर्स के साथ आप एक सेशन रखना चाहिए अपना, जिसमें अपनी सारे इश्यूज़ डिस्कस करें। अगर कोई इश्यूज़ नहीं हैं तो कुछ जो इम्पॉर्टेंट मेडिसिन्स, वैक्सीनेशंस, इन्फेक्शंस या कोई और बीमारियां हैं उनकी, तो वो सब वो सॉर्ट आउट कर सकती हैं उनकी डॉक्टर। तो this is a very important session और उसमें बहुत सारी पेशेंट्स का पता चलता है कि उनके थायराइड्स जो होते हैं वो सही से फंक्शन नहीं कर रहे होते।
सही सही। अच्छा, कोई सिम्टम ऐसा आता है जिससे खातून को ये पता चले कि जी कोई मसला हो रहा है मेरे साथ?
बिल्कुल खातून, जब भी आपकी बॉडी नॉर्मल से हट के रिएक्ट करती है या फंक्शन करती है तो इंसान को सबसे पहले ख़ुद पता चलता है कि समथिंग is wrong. और जब उसे वो फीलिंग आती है कि समथिंग is wrong, तो ज़ाहिर है हर कोई डॉक्टर तो नहीं होता ना, वो इस चीज़ को डायग्नोज कर सकता है, तो वो फिर अपने डॉक्टर के पास जाता है और फिर उसके साथ डिस्कस करता है। और फीमेल्स में जो मोस्ट कॉमन हाइपोथायरॉयडिज्म, जबकि thyroid हार्मोन कम होता है, उसमें होता ये है कि वेट बहुत ज़्यादा गेन होना शुरू हो जाता है, वाटर रिटेंशन बहुत ज़्यादा होती है, फ्लूइड कलेक्शन होनी शुरू हो जाती है बॉडी में, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा वेट गेन होना शुरू हो जाता है और उसको अपने फेस पे पफीनेस फील होनी शुरू हो जाती है, फेस बिल्कुल राउंड होना शुरू हो जाता है।
ओ,
और वेट लूज़ करने की जब वो कोशिश भी करती है तो वेट लूज़ नहीं होता। और another most important thing to be noticed is कि जब उसका वेट गेन हो रहा होता है और उसका एपेटाइट बिल्कुल कम हो जाता है, वो खाना पीना बिल्कुल उसको अच्छा नहीं लग रहा होता, वो खाना कम कर रही होती है और उसके बावजूद उसका वेट गेन हो रहा होता है, क्योंकि वेट बढ़ रहा होता है वाटर रिटेंशन की वजह से।
वेट बढ़ रहा होता है।
तो ये एक मोस्ट कॉमन सिम्टम होता है इसका, और जो जिस पे लोग बहुत ज़्यादा पिकअप कर लेते हैं कि उनको कोई इशू हो रहा है, तो फिर वो डॉक्टर के पास जाते हैं अपना चेकअप करवाने के लिए। Then another important thing कि इसके, जैसे मैंने शुरू में बताया कि मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ बहुत ज़्यादा होती है। अगर किसी का thyroid हार्मोन सही से काम नहीं कर रहा और अगर कम सिक्रीट कर रहा है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, तो फीमेल को बहुत ज़्यादा हैवी पीरियड्स आते हैं, क्योंकि उनकी कोएगुलेशन ऑफ ब्लड का एक सिस्टम होता है हमारे अंदर, कोगुलेशन फैक्टर्स होते हैं, उनकी कमी हो जाती है, उनमें कुछ डिस्टर्बेंस हो जाती है, जिसकी वजह से ब्लड कोएगुलेट नहीं कर रहा होता, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हैवी मेंस्ट्रुएशन होती है, पीरियड्स बहुत ज़्यादा होते हैं और फ्रीक्वेंट साइकिल्स होती हैं, बहुत जल्दी जल्दी, यानी कि हर 15 डेज़ में और बिल्कुल डेट से पहले पहले उनको पीरियड्स हो रहे होते हैं।
अच्छा,
तो यहाँ पर वो जब जाती हैं अपनी मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ को डिस्कस करती हैं अपने डॉक्टर के साथ और साथ में वो और भी सिम्टम्स होते हैं, तो उनकी डॉक्टर सबसे पहले उनके TSH levels, जो कि thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, उसके लेवल्स चेक करवा के देखती हैं और उसमें फिर वो कैच होता है कि ये हाइपोथायरॉयडिज्म है। ऑन the other hand अगर किसी को hyperthyroidism है तो hyperthyroidism में ये होता है कि ग्लैंड जो होता है वो बहुत ओवर सिक्रीशन कर रहा होता है हार्मोन्स की। जब बहुत ज़्यादा ओवर सिक्रीशन हो रही होती है तो उनका वेट बहुत ज़्यादा लूज़ हो रहा होता है, वो बहुत पतले हो जाते हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा भूख लग रही होती है। तो ये एक कंट्रोवर्शियल चीज़ होती है कि वो बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं और जितना खाते हैं उतना वेट कम होता है उनका।
लग नहीं रहा बॉडी।
और बिल्कुल हाँ, तो वो फिर एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ होती है, फिर वो उनको डॉक्टर को जाके दिखाना चाहिए और वो उस पर फिर होता है। और अगर आप मेंस्ट्रुअल साइकिल पे वो करेंगे तो फिर ये होता है कि उन लोगों को यूजुअली अक्सर जिनको बहुत ज़्यादा ओवर सिक्रीशन हो रही होती है, hyperthyroidism हो रहा होता है, उनके पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं या फिर इतने कम आते हैं, 2-2 3-3 महीने के बाद एक आध दफ़ा आ रहा होता है। बिल्कुल ऑपोजिट होता है hyperthyroidism के, जैसे कोएगुलेशन फैक्टर्स उसमें हमारे डिस्टर्ब हो रहे होते हैं, इसमें भी डिस्टर्ब हो रहे होते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा कोएगुलेट हो रहा होता है ब्लड और बहुत ज़्यादा कम जब पीरियड्स आते भी हैं तो बहुत स्कैंटी मेंसेस, बहुत 2-3 दिन के लिए और बहुत ज़्यादा दिन के लिए ब्लीडिंग भी नहीं होती, 2-2 3-3 महीने के लिए एमेनोरिया हो जाता है। कभी कभी कुछ लोगों को तो आना ही बंद हो जाते हैं जब तक उनकी ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है। और इसी तरह से और कुछ ऐसे सिम्टम्स होते हैं लाइक उनको पैल्पिटेशन, बहुत ज़्यादा हार्ट रेट तेज़ हो जाता है hyperthyroidism में, उनको स्वेटिंग, पैल्पिटेशंस, एंग्जाइटी अटैक्स ये बहुत ज़्यादा होते हैं, हाइपर एक्टिव हो रहे होते हैं वो लोग। और ऑन the other hand जो हाइपोथायरॉयडिज्म होता है उसमें लेजीनेस बहुत ज़्यादा होती है, कुछ काम करने को दिल नहीं करता, टायर्डनेस बहुत ज़्यादा होती है और हार्ट रेट बहुत कम हो रहा होता है और इंटॉलरेंस टू कोल्ड हो जाती है, मतलब कि आपसे सर्दी बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रही होती। तो these are the very symptoms जिस पे हम पिक कर सकते हैं।
अच्छा डॉक्टर हिना, यहाँ पे ये भी बताइएगा, वो जो लोग क्रैश डाइट करते हैं और एकदम से अपने वेट को रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं, इसमें ज़्यादातर वो ख़वातीन होती हैं जिनको शादी करनी होती है, लड़कियों को, वो कहती हैं बस 15 दिन में और 20 दिन में हमें एक चैलेंज लेना है और हमें जो अपना वेट रिड्यूस करना है क्योंकि हमें शरारे में आना है, तस्वीरें अच्छी आनी चाहिए। तस्वीरें तो अच्छी आ जाती हैं, क्या thyroid इधर उधर हो जाता है?
एक्चुअली मसला ये होता है कि ज़्यादातर क्रैश डाइट और बहुत ज़्यादा जो वेट लूज़ करने की कोशिश होती है वो वही लड़कियां कर रही होती हैं जिनका वेट ज़्यादा होता है शादी से पहले। सबसे पहले तो उनको ये चेक करवाना चाहिए कि उनका वेट ज़्यादा है क्यों, क्या वो सिर्फ जंक फूड या बैड ईटिंग हैबिट्स की वजह से है, इनहेरिटेड है या कोई हार्मोनल डिसऑर्डर है। हो सकता है पहले से ही उनके thyroid ग्लैंड में कोई इशू हो। अगर thyroid ग्लैंड में इशू होगा तो वैसे ही उनको वेट लूज़ करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी और वो इतनी आसानी से वेट लूज़ नहीं कर पाएंगी। तो वहाँ पे तो उनको सबसे पहले रिव्यू करवा लेना चाहिए किसी डॉक्टर से before they even plan to get married। और दूसरा, obviously everyone has a right to look good, उनकी शादी का दिन है और वो जो भी कपड़े पहने उसमें अच्छा लगना उनका राइट है। लेकिन यह है कि उनको अपनी हेल्थ का ख्याल शुरू से अगर वो रखेंगी तो फिर उनको उस दिन के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। I think you should always look good, why on your wedding day only?
सही। सही।
मतलब कि आप सिर्फ शरारे में क्यों अच्छे लगे, आप हर आउटफिट में अच्छे लगे ख्याल से। और लुकिंग गुड, आपका वेट जो है वो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है आपके ओवरऑल लुक्स में, ओवरऑल पर्सनालिटी में और ओवरऑल हेल्थ में। तो आपको अपने आप को हेल्दी रखने के लिए आपको पहले से ही अपने आप को इस तरह से बैलेंस डाइट लेके चलनी चाहिए और जंक फूड अवॉइड करना चाहिए। और अगर उसके बावजूद आपका वेट लूज़ नहीं हो रहा तो आपका एक बार विज़िट ज़रूर करना चाहिए डॉक्टर के पास, ताकि वो आपको सॉर्ट आउट करके बता सकें कहीं पहले से ही आपकी प्रॉब्लम तो नहीं हो रही। और कुछ लोग जैसे क्रैश डाइट पे चले जाते हैं, कुछ फ़र्क तो पड़ जाता है डेफिनेटली, एक्सरसाइजेस करते हैं, जिम्स ज्वाइन करते हैं, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा उनकी बॉडी पे फ़र्क नहीं पड़ रहा होता। तो this can be one cause कि पहले से ही उनके thyroid ग्लैंड में कोई डिस्टर्बेंस हो। और यूजुअली क्रैश डाइट करने की वजह से thyroid ग्लैंड डिस्टर्ब नहीं होता। ये कोई या तो जेनेटिकली होता है कि आपकी फैमिली हिस्ट्री होती है thyroid डिसऑर्डर्स की, तो फिर इसकी वजह से होता है, या फिर यह है कि पहले से ही होता है और वो ट्रिगर हो जाता है।
सही।
तो ये पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, लेकिन सिर्फ डाइट करने की वजह से नहीं होता। लेकिन there are many crash diet, I am not in favour of crash diets, क्योंकि क्रैश डाइट्स जो होती हैं वो जितना जल्दी आपका वेट लूज़ होता है, डाइट छोड़ते ही उतना जल्दी आपका वेट गेन भी होता है। तो I always go for the balance diet। आपको एक बैलेंस डाइट करनी चाहिए, आपका थोड़ा टाइम लगेगा वेट लूज़ होने में और बॉडी के शेप में आने में, लेकिन ये है कि it should be long lasting and permanent।
सही। सही। अब आखिरी सवाल ये है कि क्या इसका परमानेंट इलाज हो जाता है?
Thyroid disorders का परमानेंटली इलाज ये होता है कि आपको परमानेंटली मेडिसिन लेनी पड़ती है।
जी। अच्छा, it is like diabetes.
हाँ, as long as it's like diabetes, आपको क्योंकि डायबिटीज़ भी एक हार्मोन की वजह से हो रही होती है, insulin is also hormone, उसको रेगुलेट करने के लिए आपको कुछ ऐसी मेडिसिन लेनी पड़ती हैं या इंसुलिन थेरेपी पे जो लोग होते हैं उनको इंसुलिन लेनी पड़ती है। इसी तरह से thyroid को कंट्रोल करने के लिए भी आपको लाइफ लॉन्ग मेडिसिन लेनी पड़ती हैं और जब तक आप ज़िंदा हैं आप दवाएँ खाते रहेंगे। आपका डोज़ आपके हार्मोन्स की सिक्रीशन के से देख के हम उसको टेस्ट करवाते रहना पड़ेगा आपको, और जितने अरसे के बाद आपको डॉक्टर कहता है आप वो टेस्ट करवाएं और उसके बेस पे आपका जो डोज़ है वो एडजस्ट होता रहेगा और इस तरह से आपका thyroid ग्लैंड जो है वो कंट्रोल में रहेगा।
सही।
और इसी तरह से hyperthyroidism में ये होता है कि कभी कंट्रोल नहीं हो रहा होता, थोड़ा मुश्किल है उसकी ट्रीटमेंट, उसमें ये कि फिर रेडियो एक्टिव आयोडीन और ये सब चीज़ें देनी पड़ रही होती हैं, तो रेडियो उसके सर्जरी वगैरह की तरफ भी जा सकते हैं। वो इन केस ऑफ hyperthyroidism होता है। यूजुअली हाइपोथायरॉयडिज्म मेडिसिन जो कि एक थायरोक्सिन रिप्लेसमेंट थेरेपी जिसको हम कहते हैं, रिप्लेसमेंट थेरेपी यानी कि आपके अंदर थायरोक्सिन नहीं है या कम है तो उस हिसाब से, और जितनी कम है उस हिसाब से आपका टेस्ट होता है और रिप्लेसमेंट थेरेपी से थायरोक्सिन आपको दी जाती है टैबलेट्स की फॉर्म में।
सही, बिल्कुल सही। Doctor Hina, thank you so much, आपका बहुत शुक्रिया। और बहुत डिटेल के साथ डॉक्टर हिना ने आपको बताया और मेरे जितने भी सवालात थे उसके जवाबात जो हैं वो आप तक पहुंचा दिए गए। इसमें आप लोगों के भी सवालात थे जो आपके जहनों में थे, वो तमाम सवाल मैंने यहाँ पर कर लिए। लेकिन इसके अलावा भी कोई सवाल आप करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, नीचे एक ईमेल एड्रेस है, उस पर आप सवाल कर सकते हैं। इसके साथ ही शगुफ्ता यास्मीन यानी कि SY और डॉक्टर हिना को दीजिए इजाज़त। हम फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ। खुदा हाफ़िज़।